एक तरफ जहां Bihar में सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा भाजपा कर रही है, वहीं दूसरी तरफ जदयू भी अब भाजपा को पछाड़ने के लिए तैयार है। लगातार भाजपा और जदयू के नेताओं नेताओं के बीच जुबानी जंग तेज हो जाती है जब Bihar के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर चर्चा शुरू होती है। नीतीश कुमार के रहते Bihar के कोई भी नेता मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे और जदयू के हो या भाजपा के या विपक्षी दलों के, उन नेताओं के पास ऐसी जुबान नहीं है जिस जुबान से वह कह सके कि नीतीश कुमार के रहते हम मुख्यमंत्री बन जाएंगे। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी दम भरते हैं, लेकिन उनकी जो मनोकामना है वो पूर्ण नहीं हो पाती है। वहीं एक बार फिर से जदयू सबसे बड़ी पार्टी बनने जा रही है। हालांकि जदयू बड़ी पार्टी है, हम बात Bihar विधान परिषद की कर रहे हैं। अभी भी जनता दल यूनाइटेड सबसे बड़ी पार्टी है Bihar विधान परिषद में, लेकिन इस बार जो एमएलसी के चुनाव हुए हैं इसमें भाजपा सबसे बड़ी पार्टी उभर कर सामने आई है। आठ उम्मीदवार जीत कर आए हैं। वहीं जदयू भी अब भाजपा को पछाड़ने वाली है। एमएलसी चुनाव में राजद के बागी जदयू को नंबर वन पार्टी बनाएंगे, चाहे वो राजबल्लभ यादव के भतीजे हों या गुलाब यादव हों या महेश्वर सिंह हों। लगातार चर्चा है कि राजद के ये जो तीन बागी नेता हैं ये किस तरफ जाएंगे। हालांकि राजबल्लभ यादव के भतीजे उन्होंने लगातार इस बात का जिक्र किया है कि अभी समय है, इस पर फैसला किया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से पिछले दिनों उनकी मुलाकात साफ संदेश देती है। राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के नेतृत्व में मुलाकात हुई थी और उसके बाद कहीं ना कहीं ये चर्चा तेज हो गई कि ये सभी नेता जदयू में जाएंगे। बात करेंगे गुलाब यादव की। गुलाब यादव पर कई तरह के मुकदमे दर्ज हैं, जिसको लेकर प्रतिपक्ष के नेता ने तेजस तेजस्वी यादव प्रतिपक्ष के नेता ने उन्हें टिकट नहीं दिया था। लेकिन एक बार फिर से चर्चा है कि गुलाब यादव उनकी पत्नी जीत कर आई हैं, वो जदयू में जा सकती है। हालांकि गुलाब यादव पुराने नेता हैं राजद के, लेकिन ऐन मौके पर राजद ने उनका टिकट काटा तो काफी नाराज थे। वहीं राजबल्लभ यादव के परिवार भी राजद का समर्थन लगातार कर रहे हैं और कई बार से विधायक भी रहे हैं। उनके भतीजे अब जीत कर सामने आए हैं तो ये तय माना जा रहा है कि वो जदयू में जाएंगे। वहीं गुलाब यादव की भी बातें हैं, वो भी गुलाब यादव भी जदयू में जाएंगे। महेश्वर सिंह की बात करें तो कुछ दिन पहले ही राजद में लाव लश्कर के साथ वो शामिल हुए थे, लेकिन फिर से राजद ने उनका टिकट काटा। तो इस बार वीआईपी कांग्रेस के समर्थन से वो चुनाव जीते हैं। निर्दलीय प्रत्याशी थे, लेकिन वीआईपी और कांग्रेस ने उनका समर्थन किया था। तो कहीं ना कहीं विकासशील इंसान पार्टी यानी मुकेश सहनी लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार में आस्था दिखा रहे हैं।
और कांग्रेस भी लगातार ऐसी परिस्थितियां बना रही है Bihar में जैसा पहले कभी नहीं हुआ था। लगातार कांग्रेस अपना जनाधार खोती चली जा रही है। हो सकता है महेश्वर सिंह भी कांग्रेस से और वीआईपी के समर्थित उम्मीदवार रहे हैं, वो भी जदयू में जाए। लेकिन एक बड़ा सवाल यही भी, ये भी है कि बेगूसराय से जो कांग्रेस के प्रत्याशी जीत कर आए हैं, परबत्ता विधायक संजीव कुमार के भाई हैं और वो जदयू के नेता हैं, और कांग्रेस से जब वो जीत कर आए हैं तो रजनीश कुमार ने इस बात का जिक्र भी किया था कि गठबंधन तोड़ देना चाहिए, वो भी जदयू में शामिल हो सकते हैं। यानी ये चार नेता अगर जदयू में शामिल होते हैं तो पांच की संख्या बढ़कर जदयू में नौ हो जाएगी और जदयू एक बार फिर से बड़ी पार्टी बनेगी। और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जो दबाव बनाया जा रहा है बड़ी पार्टी का, कहीं ना कहीं भाजपा के नेताओं का, नेताओं के मुंह पर ताला लगना तय है। इसलिए कि जदयू पूरी तैयारी कर रही है, जिसका जिक्र और संकेत जमा खान ने पिछले दिन दिया था। अब एक बार फिर से कांग्रेस और राजद में बड़ी भगदड़ की बात उन्होंने जब कही है तो कहीं ना कहीं संभावना है कि ये चार लोग जदयू में शामिल हो जाएंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।